इस वीडियो में हम बात करेंगे जनगणना 2011 पर आधारित महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों पर, और ये क्वेश्चन परीक्षा में बार बार रिपीट हुए हैं, इसी को ध्यान में रखकर आपकी वीडियो तैयार की गई है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और जो लोग नए हों चैनल पर वह सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे इस चैनल को। तो देखिए, महत्वपूर्ण क्वेश्चनों से शुरुआत करने जा रहे हैं हम इस वीडियो में। 2011 की जनगणना यानी कि भारत की जनगणना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श वाक्य उपयोग किया गया था? यानी कि जनगणना आपकी होती है 10 साल के अंतराल पर, तो 2011 में जनगणना हुई थी, अभी तक कोई उसके बाद जनगणना नहीं हुई है। तो इसमें पूछा गया कि कौन सा आदर्श वाक्य था उस समय। तो देखिए, इसका राइट ऑप्शन है option number D, our census our future, यानी कि हमारी जनगणना हमारा भविष्य, इसे शुद्ध हिंदी में कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित नगरीय युग्मों में से किसमें दर्शित हुई है? तो देखिए, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मुंबई और दिल्ली में दर्ज की गई है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में यानी कि निम्न में से किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की संख्या सर्वाधिक है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा मध्य प्रदेश, क्योंकि यहाँ पर सर्वाधिक अनुसूचित जनजातीय निवास करती हैं मध्य प्रदेश में और इनकी आबादी सर्वाधिक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में जनांकीय इतिहास में महाविभाजक वर्ष कौन सा है? 1921, 1947, 1951, 1982। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 1921। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनगणना वर्षों में किसे भारत के जनांकीय इतिहास में महान विभाजक के रूप में जाना जाता है? तो सेम क्वेश्चन वही है, बस लैंग्वेज चेंज कर दी गई है। तो इसका राइट ऑप्शन 1921 है। अगला क्वेश्चन है, निम्न युग्मों में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 2011 का जो मैचिंग है उन्नीस नौ सौ पच्चीस दिखा रखा है, जो कि लिंगानुपात है 943, और ये आपके ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन में उन्नीस सौ छियालीस था लिंगानुपात, उन्नीस सौ इकहत्तर में नौ सौ तीस, उन्नीस सौ इक्यानवे में नौ सौ सत्ताईस था।
अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत की जनसंख्या में स्त्रियों का प्रतिशत कितना था? तो इसका राइट ऑप्शन है बी, अड़तालीस दशमलव छियालीस। वर्ष 2011 की जनगणना में निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या में कमी आई है? तो इसका राइट ऑप्शन है नागालैंड। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के पश्चात निम्न में से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? उत्तर प्रदेश के बाद सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। भारत की वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व उच्चतम था? तो इसका राइट ऑप्शन है बिहार। पूरे भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व या जनघनत्व बिहार का है। सेकंड नंबर पे आपका पश्चिम बंगाल है। 2011, सॉरी 2001 की जनगणना के अनुसार भारत का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा था? तो ये था आपका अरुणाचल प्रदेश। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जाति की जनसंख्या शून्य है? तो इसका राइट ऑप्शन है नागालैंड। ध्यान रखें आप, भारत के निम्नलिखित किस राज्य में अनुसूचित जाति की जनसंख्या शून्य है? नागालैंड में। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसका जनसंख्या घनत्व 100 से कम है? तो आप इसमें गैस करें क्या आंसर होगा। इसका राइट ऑप्शन है मेघालय। इसके बाद क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व न्यूनतम है? तो इसका राइट ऑप्शन है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य, किस केंद्र शासित प्रदेश की साक्षरता दर न्यूनतम है? तो इसका राइट ऑप्शन है बी, दादरा और नागर हवेली। यानी कि किस केंद्र शासित प्रदेश की साक्षरता दर न्यूनतम है? दादर और नागर हवेली। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में साक्षरता सर्वाधिक थी? तो इसका राइट ऑप्शन है मणिपुर।
जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में महिला साक्षरता न्यूनतम थी? यानी कि महिला साक्षरता न्यूनतम थी, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान। इसके बाद क्वेश्चन है, जनगणना वर्ष 2001 के अनुसार उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर थी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट है, ओडिशा के कम, या ओडिशा से कम हो गई, के से से का के हो गया ये, ओडिशा से कम। 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का लिंग अनुपात न्यूनतम है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा दमन और दीव। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अंतर्गत जो एक लक्ष्य था कि वर्ष 2045 तक जनसंख्या स्थिरता प्राप्त कर ली जाएगी, अब वह लक्षित वर्ष रखा गया है। तो देखिए अभी हमने आपको बताया है, तो इसका हो जाएगा डी ऑप्शन 2070 तक। पहले इसका लक्ष्य क्या था? 2045, अब इसका लक्ष्य क्या है? 2070। जनगणना 2011 के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में महिला लिंग अनुपात सर्वाधिक है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा केरल। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में स्त्री पुरुष अनुपात 1000 से अधिक है? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं इसका आंसर है केरल, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल इसका राइट है। भारत के किस राज्य में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक कहाँ पर है? ये है उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी। तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब कर लें जो लोग नए हों चैनल पर, और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं। पूरा वीडियो सुनने के लिए धन्यवाद।